दोस्तों आज इस video में मैं आप लोगों को hydraulic power pack का पावर सर्किट और कंट्रोल वायरिंग के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसके साथ फॉल्ट के बारे में भी बताऊंगा और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताऊंगा। जब आप काम कीजिएगा तो काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। और डायग्राम किस तरह से बहुत आसान तरीका से पढ़ते हैं हम लोग, वो भी मैं बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। पहले दोस्तों ये पावर सर्किट किस तरह से काम कर रहा है वो जान लेते हैं। तो ये हमारा चार गो बस बार है, ये हमारा न्यूट्रल का है, ये हमारा आर का है, ये वाई है, ये बी है। तो ये सिंबल हम किस लिए बनाए हैं, ये डायग्राम में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। डायग्राम में आपको ऐसे ही सीधा सीधा देखने के लिए मिलेगा। इसी को देख के आपको समझना है कि हमारा ये R Y B supply bus bar से टैप किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आर वाई और बी सप्लाई आ गया। आने के बाद किस में आया, एस एफ यू में आया। और दोस्तों एक बात मैं बता दे रहा हूँ, ये जो थर्टी वन एस वन है, ये जितना सारा टैग है इसी को देख के आपको पहचानना है कि कौन कौन सा सामान है और किस लिए यूज हो रहा है। तो ये हमारा thirty one S one S F U का है। जब हम इसको ऑन करेंगे तो हमारा फेज सप्लाई आगे आएगा। और ये जो एस एफ यू है ये कितना एम्पियर का है, एक 18.5 किलोवाट मोटर के लिए 63 एम्पियर का यूज हुआ है। तो यहाँ पे जब हम ऑन करेंगे यहाँ पे एनसी बनेगा, फेज सप्लाई हमारा आगे आएगा। किस में आएगा, पावर कॉन्ट्रैक्टर में आएगा। पावर कॉन्ट्रैक्टर कितना है, 45 एम्पियर का 18.5 किलोवाट के लिए। और 31 के वन हमारा पावर कॉन्ट्रैक्टर है। और ये बीच वाला सिंबल का मतलब है कि जब हमारा पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा तो आर वाई बी सप्लाई जो है तीनों किट एक साथ में ही ऑन होगा। और जब आपका यहाँ पे एनसी बनेगा पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होने के बाद, तो फेज सप्लाई हमारा आगे आएगा। किस में आएगा, वाईएलआर में आएगा, जिसको हम लोग थर्मल ओवरलोड रिले बोलते हैं, ठीक है। और ये बीच वाला निशान तो आपको पता चल ही गया। तो ये रिले हमारा 18.5 किलोवाट मोटर के लिए 25 से लेकर 36 एम्पियर तक है। इसी तरह से आपका पावर सर्किट काम करता है। और मोटर टर्मिनल में आपको कनेक्शन किस तरह से करना है, अगर आपको स्टार में ज़रूरत है तो स्टार में कर सकते हैं, अगर आपको डेल्टा में ज़रूरत है डेल्टा में कर सकते हैं। इसका प्रैक्टिकल video भी बना के मैं आप लोगों को समझाया हूँ और आपका कॉपी पेन पे भी बहुत आसान तरीके से समझाया हूँ। वीडियो को देखे नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा। अभी दोस्तों कंट्रोल सप्लाई के बारे में जान लेते हैं। तो न्यूट्रल सप्लाई हमारा किस तरह से काम करेगा, न्यूट्रल सप्लाई आया और ये कंट्रोल सप्लाई हमारा कितना का है, ये 230 वोल्ट एसी का है। तो जो न्यूट्रल वाला वायर है इसमें जो फेरवेल लगा हुआ है इकतीस एन, ठीक है। और यहाँ पे जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे यहाँ पे हमारा एनसी बनेगा और न्यूट्रल सप्लाई हमारा आगे आएगा। इसका वायर का नंबर है टू। और कंट्रोल के लिए जो हमारा एमसीबी यूज हुआ है ये हमारा छः एम्पियर का डीपी है। ज़्यादातर देखिएगा कंट्रोल के लिए छः एम्पियर का ही यूज किया जाता है। तो न्यूट्रल सप्लाई हमारा किस तरह से काम कर रहा है, जित जो आपका टाइमर और जितना सारा आपका कॉन्टेक्टर और इंडिकेशन लैम्प है, ठीक है, इसमें आपको एक एक पॉइंट में आपको न्यूट्रल कनेक्शन करना है, जिस तरह से मैं किया हूँ। और ज़्यादातर ये जो ए टू वाला पॉइंट है इसमें हम लोग को न्यूट्रल कनेक्शन ही देना पड़ता है। जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसमें देखिएगा ए टू में न्यूट्रल कनेक्शन देके ही आप लोगों को समझाता हूँ। सीसीएम में हाइड्रोलिक मोटर बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये मोटर नंबर वन और मोटर नंबर टू आगे मैं आप लोगों को और अच्छा से समझाऊंगा खोल के। 230 वोल्ट का ये एमसीबी है, ये 24 वोल्ट का एमसीबी है और ये प्रेशर रिलीफ वाल्व का कॉन्टेक्टर है। और ये आपका क्या है, ये आपका जो मोटर ट्रिप होता है इसका कॉन्टेक्टर है। और इस टाइमर के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को समझा चुका हूँ। और ये थर्मल ओवरलोड रिले है और ये पावर कॉन्टेक्टर है, लेकिन ये किसका है, हाइड्रोलिक टू का है और ये एस एफ ई ओ है। तो अभी आगे में मैं आप लोगों को इसके बारे में इंटरलॉक के बारे में भी समझाऊंगा। और दोस्तों आप लोगों को एक चीज़ देखना है, जो हाइड्रोलिक एक नंबर है कि किस तरह से आपका इंटरलॉक दिया हुआ है। और जितना सारा कॉन्टेक्टर रहता है तो कॉन्टेक्टर के पीछे में थोड़ा सा देखिएगा कि किस टाइप से आपका टैग लगा हुआ है। जैसे देखिए ये आपका एस एफ यू का टैग है थर्टी वन एस वन, और ये देखिए पीछे जितना पीला पीला कलर का है thirty one D one, thirty one D two, तो ये सब टैग भी आपको मिलाना है डायग्राम के साथ, तभी क्या होगा डायग्राम पढ़ने में आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। जैसे मैं आप लोगों को पढ़ के बता रहा हूँ, ये 230 वोल्ट का एमसीबी है, ये 24 वोल्ट का है और ये देखिए 6 एम्पियर भी लिखा हुआ है। ये प्रेशर रिलीफ वाल्व का है, ये ट्रिपिंग के लिए है, ये अलाउड सीटर में हूटर बजेगा, ठीक है। और कोई कोई जो आपका हाइड्रोलिक मोटर के लिए दो भी टाइमर लगा हुआ रहता है और किसी किसी में आपका एक टाइमर भी लगा हुआ रहता है। और ये तो आप लोगों को पता है थर्मल ओवरलोड रिले है। तो जिस हिसाब से मैं आप लोगों को समझाऊंगा एकदम सेम टू सेम मैच भी हो जाएगा। सिर्फ ये जो thirty one D two, thirty one D three ये सब थोड़ा सा चेंज होगा, क्योंकि जिस वीडियो में प्रैक्टिकल में बना के आप लोगों को ऑलरेडी समझा रहा हूँ, ये कॉनकास्ट इंडिया का थोड़ा सा पुराना है, अभी का नया नया डेट में आपका निकला है, मतलब थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है। लेकिन जो फंक्शन और सिस्टम के बारे में मैं आप लोगों को समझाऊंगा एकदम सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। एक नंबर हाइड्रोलिक का, दो नंबर हाइड्रोलिक का मोटर, तब आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा काम करने में।
फेज सप्लाई किस तरह से काम करेगा? फेज सप्लाई आया 31P, ये तो हमारा फेयरवेल नंबर हो गया। यहाँ पे हमारा एमसीबी में एन हुआ। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारे यहाँ पे एनसी बनेगा। जब आपका एनसी बनेगा तो फेज सप्लाई हमारा आगे आएगा। आगे मतलब ये थर्मल ओवरलोड रिले में आएगा। थर्मल ओवरलोड रिले में जो 95, 96 है, ये जब तक आपका एनसी बना रहेगा तभी तक फेज सप्लाई आगे आएगा। 314 नंबर वायर है। इसके बाद आपका कनेक्टर में आएगा। कनेक्टर में आने के बाद किस में आएगा? स्टॉप वाला पीबी। पीबी मतलब आपका पुश बटन होता है। तो स्टॉप वाला जो पुश बटन होता है ये ज़्यादातर देखिएगा एक नंबर दो नंबर लिखा हुआ रहता है और ये स्टॉप वाला आपका एनसी बना हुआ रहता है। जब आप दबाइएगा तभी आपका एनओ होगा, छोड़ दीजिएगा तो एनसी बना रहेगा। तो यहाँ पर हमारा एनसी बना हुआ है तो फेज सप्लाई हमारा आगे आया। किस में आया? स्टार्ट वाला पीबी। स्टार्ट वाला पीबी मतलब जिससे हम लोग मोटर को ऑन करते हैं, ठीक है। ये तीन नंबर में आया। जब हम यहाँ पे दबाएंगे तो हमारे यहाँ पे एनसी बनेगा। जब एनसी बनेगा तो हमारा फेज सप्लाई आगे आएगा, कनेक्टर में आएगा। कनेक्टर में आने के बाद ये जो थर्टी टू डी थ्री है ये हाइड्रोलिक मोटर का दो नंबर का है। तो ज़्यादातर देखिएगा बहुत सा जगह में हम लोगों को हाइड्रोलिक मोटर नंबर वन और टू ज़्यादा रहता है, लेकिन बहुत सा जगह में आपको ये भी देखने के लिए मिलेगा कि तीन तीन गो मोटर लगा हुआ है। जिस हिसाब से आपका ज़रूरत है उस हिसाब से आप काम पे यूज कीजिए, ठीक है। जहाँ पे आपका तीन गो मोटर रहेगा, कंटिन्यू आपका दो गो रनिंग रहेगा, ठीक है, एक मोटर आपका स्टैंड बाय रहेगा। और जहाँ पे आपका दो मोटर रहेगा वहाँ पे एक मोटर रनिंग रहेगा, एक मोटर आपका स्टैंड बाय रहेगा। तो ये दो नंबर जो मोटर का थर्टी टू डी थ्री का कॉन्टेक्टर है, अभी कॉन्टेक्टर बंद है इसीलिए आपका एनसी बना हुआ है। तो एनसी बना हुआ है तभी आपका फेज सप्लाई आगे आ रहा है। अभी दोस्तों इसका इंटरलॉक किस तरह दिया जाता है कि हमारा एक मोटर अगर चालू रहेगा तो दूसरा मोटर किसी भी हाल में ऑन होना नहीं चाहिए, इसीलिए इंटरलॉक डाल दिया जाता है। आगे मैं बताऊंगा किस लिए। अभी ये फेज सप्लाई हमारा आगे आया। आगे आने के बाद आपका जो थर्टी वन टी वन टाइमर है, टाइमर में आया। इसके बाद थर्टी वन के वन, ठीक है, ये हमारा पावर कॉन्टेक्टर है, इसमें आया ए वन में। इसके बाद हमारा थर्टी वन डी थ्री ये एक्सुलरी कॉन्टेक्टर में आया और थर्टी वन डी वन ये अभी ऑन नहीं हुआ। तो अभी आपका timer, power contactor, auxiliary contactor ये तीनों आपका ऑन हो गया। कब तक ऑन रहेगा? जब तक आप इसको दबा के रखिएगा, छोड़ दीजिएगा तो बंद हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए क्या ज़रूरत है? एक होल्डिंग सप्लाई का ज़रूरत है कि ये पुश बटन को हम कब तक दबा के रखेंगे, हमको तो छोड़ के दूसरा काम करना है ना। तो अभी आपको किस तरह से देखिए, ये जो फेज सप्लाई आपका आया था यहीं से आपका टैप करना है। यहाँ से टैप करने के बाद यहाँ से एक वायर आया कनेक्टर में होते हुए और यहाँ से फेज सप्लाई आ रहा है। तो ये जो पावर कॉन्ट्रैक्टर है, ये पावर कॉन्ट्रैक्टर का एनओ पॉइंट है। जब आपका ये पावर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा तभी आपका ये एनओ पॉइंट क्या होगा, एनसी बनेगा और यहाँ से फेज सप्लाई आपका कंटिन्यू रखेगा। जब आपका कंटिन्यू रखेगा तब आपका टाइमर, उसके बाद पावर कॉन्ट्रैक्टर, एक्सिलरी कॉन्ट्रैक्टर तीनों आपका ऑन है। ऑन होने के बाद ये जो आपका टाइमर है, ये टाइमर कितना सेकंड के बाद काम करेगा, 0.5 सेकंड के बाद काम करेगा। क्या काम करेगा, ये 31 D1, ये हमारा क्या है, ये जो आपका हाइड्रोलिक में प्रेशर रिलीफ वाल्व लगा हुआ है, इसमें आपका 24 वोल्ट सप्लाई जाएगा इसी से, ये 31 D1 से। तो ये जैसे ही आप मोटर को चालू करिएगा तुरंत हाइड्रोलिक मोटर से प्रेशर नहीं आएगा, 0.5 सेकंड के बाद आएगा। अभी ये टाइमर ऑन हो गया, ऑन होने के बाद जब आपका 0.5 सेकंड हो जाएगा तो आपका यहाँ पे एनसी बनेगा और जब आपका एनसी बनेगा 31 D1 contactor आपका ऑन होगा और प्रेशर रिलीफ वाल्व का जो गेट है ये ओपन होगा और प्रेशर हाइड्रोलिक का जो प्रेशर है वो आगे आएगा। उसके बाद आप यूज कर सकते हैं कि पुशर चलाना है या डेमीबार चलाना है, क्योंकि दोस्तों ये आपका जो इंडिया कॉनकास्ट का सीसीएम है, सीसीएम का ही डायग्राम है और जिस हिसाब से मैं समझा रहा हूँ इसी डायग्राम से आप कोई भी स्टार्टर बना सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सीसीएम में यूज करना है। Power plant, block mill, rolling mill, peeling machine, उसके बाद आपका बंडल मशीन, अगर यही सेम टू सेम बनाना है तो आप बना सकते हैं। और ये डायग्राम बनाकर भी मैं आप लोगों को समझा दे रहा हूँ, तब आपको काम करने में भी कुछ दिक्कत नहीं होगा और कुछ कुछ फॉल्ट के बारे में भी बता दूंगा, तब और आसान हो जाएगा। तो यहाँ तक तो हम लोगों को क्लीन समझ में आ गया। अभी सीसीएम में क्या होता है देखिएगा, एक प्रैक्टिकल वीडियो में आप लोगों को समझाया हूँ कि एमसीडी, कास्टिंग फ्लोर और कास्टिंग होता है। जब आपका एमसीडी में रहेगा तब क्या होगा, ये जो पुश बटन है स्टॉप वाला और स्टार्ट वाला एमसीडी में आपका काम करेगा, जहाँ पे एसबीओ ऑपरेटर बैठा रहता है, ठीक है। जब आप 3 नंबर में डालिएगा तब आपका आरटीसी में हो जाएगा। और इससे पहले भी जो मैं सीसीएम का वीडियो बनाया हूँ वो रेडी टू कास्ट का ही वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ। अभी क्या होगा, रेडी टू कास्ट वाला वीडियो जब आप देख लिए हैं तो ये वीडियो बहुत आसान तरीके से समझ जाइएगा। तो रेडी टू कास्ट में मैं कौन कौन सा कॉन्ट्रैक्टर बताया था, 42 AD2 और 52 AD2, stand 1 और स्टैंड 2, ये दोनों आरटीसी का कॉन्ट्रैक्टर है। तो जब आप 3 नंबर में आरटीसी में ले लीजिएगा, एसबीओ ऑपरेटर जो रहता है किसी भी हाल में आपका यह हाइड्रोलिक मोटर बंद नहीं कर सकता है, कितना भी कोशिश करेगा। रेडी टू कास्ट मतलब मशीन ऑन करके आपको कास्टिंग चालू करना है, इसके बीच में कोई छेड़खानी नहीं कर सकता है। तो ये सर्किट हमारा किस तरह से काम करेगा, ये जो थर्मल ओवरलोड रिले है यहाँ से हमारा एक और टैप हो गया और यहाँ से आपका कनेक्टर में आ गया 314 नंबर, ठीक है, दोनों कनेक्टर है। और ये जो 42 ए डी टू है, इसका एनओ यूज कर दिया है, ठीक है। जब आपका आरटीसी में स्टैंड वन और स्टैंड टू लीजिएगा तो आपका ये दोनों कॉन्टेक्टर ऑन रहेगा। जब आपका ऑन होगा तो यहाँ पे एनसी बनेगा। जब आपका एनसी बनेगा और ये पावर कॉन्टेक्टर आपका ऑलरेडी एनसी बना ही हुआ है कि ये कॉन्टेक्टर ऑन है, तो यहाँ से फेज सप्लाई आपका डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। अभी जब आपका यहाँ से फेज सप्लाई आ रहा है, कितनों भी ये स्टॉप वाला पुश बटन आप दबा लीजिए, किसी भी हालत में आपका हाइड्रोलिक मोटर बंद नहीं होगा। इसी तरह से दोस्तों सीसीएम में जितना सारा फ्रेंड हमारे ड्यूटी करते हैं, तो ये डायग्राम के एक्सप्लेन करने के लिए बहुत रिक्वेस्ट किया था आज से एक डेढ़ महीना पहले। तो मैं स्टेप बाय स्टेप जिस तरह वीडियो बनाकर आप लोगों को समझा रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप सबका वीडियो आएगा, थोड़ा सा वेट करना है। अभी ये जो थर्टी वन डी टू है, ये कॉन्टेक्टर किस तरह से काम करेगा, ये जो थर्मल ओवरलोड रिले है, ये आपका तो पहले एनसी बना हुआ था, कोई कारण से मोटर में फॉल्ट आएगा तो ये ट्रिप हो जाएगा। जब ये ट्रिप होगा, ये जो एनओ पॉइंट है ये आपका एनसी बन जाएगा। एनसी बनेगा तो thirty one D two contactor on हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट यहाँ से फेज सप्लाई आ जाएगा। ये थर्टी वन डी टू कॉन्टेक्टर का काम क्या है, जो आपका अलाउंस सीटर पैनल रहता है, तो देखिएगा कौन कौन सा फॉल्ट आ रहा है सीसीएम में, उसी में हम लोग देखते हैं कि आरटीसी फेल हो गया है या प्राइमरी कूलिंग वाटर बंद हो गया है या आपका स्टीम एग्जॉस्ट फैन ट्रिप हो गया है, उसी से पता चलता है। तो ये थर्टी वन डी टू, यहाँ देखिए थर्टी वन डी टू एकदम साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये कॉन्ट्रैक्टर से ही आपका इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। कोई कारण से अगर हाइड्रोलिक मोटर में फॉल्ट आएगा और ये कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाएगा, जब तक आप ये थर्मल ओवरलोड रिले को रीसेट नहीं कीजिएगा तब तक ये कॉन्ट्रैक्टर क्या होगा, ऑन ही रहेगा, बंद नहीं होगा। अभी इसके बाद हमारा इंडिकेशन लैम्प किस तरह से काम कर रहा है, यहाँ से हमारा फेज सप्लाई आया, थर्टी वन के वन हमारा पावर कॉन्टेक्टर है। जब आपका पावर कॉन्टेक्टर बंद रहेगा, ठीक है, तब हमारा क्या होगा, ऑफ वाला लाइट जलेगा, नीचे से न्यूट्रल दिया हुआ है, ऊपर से आपका फेज मिल जाएगा, ठीक है। और ये हमारा पावर कॉन्टेक्टर है। अभी ये जो ऑन वाला इंडिकेशन है ये किस तरह से काम करेगा, <clears throat> जब आपका थर्टी वन डी थ्री ये कॉन्टेक्टर ऑन होगा, थर्टी वन डी थ्री, ठीक है, तब क्या होगा, तब आपका ऑन वाला लाइट जलेगा। उस टाइम क्या होगा, ये जो आपका थर्टी वन डी थ्री था, ये एनओ पॉइंट आपका एनसी बनेगा जब आपका कॉन्टेक्टर ऑन होगा, और फिर बंद कर देगा तो फिर दोबारा एनओ हो जाएगा। सेम टू सेम दोस्तों, जो ये पावर कॉन्टेक्टर काम कर रहा है, जो एनसी पॉइंट है, ये भी वैसा ही काम करता है। जब आपका पावर कॉन्टेक्टर बंद रहेगा तब तक आपका एनसी बना हुआ है, इसीलिए ऑफ वाला लाइट आपका जल रहा है। कोई कारण से जब आपका ये पावर कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा तब ये एनसी पॉइंट एनओ हो जाएगा और ऑफ वाला लाइट आपका बंद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा थर्टी वन डी टू। तो यहाँ पे जब आपका एनसी बनेगा तो हमारा क्या होगा, ट्रिप वाला लाइट जलेगा। और ये जो थर्टी वन डी टू कॉन्टेक्टर कौन सा है, थर्टी वन डी टू कॉन्टेक्टर ये है। तो ऑटोमेटिकली बहुत आसान तरीके से समझ में आ गया। अभी जो एसबीओ ऑपरेटर रहता है, जहाँ पे जिसको हम लोग एमसीडी बोलते हैं, यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोलिक जो बंद करता है और चालू करता है, इसके लिए भी दो गो लाइट लगा हुआ रहता है। देखिए ये जो ऑफ वाला है, ऑफ से एक बार टैप करके जो आपका <clears throat> push button रहता है, पुश बटन के ऊपर एक लाइट लगा हुआ रहता है। उस लाइट का जो मैं कनेक्शन बना के आपको समझा रहा हूँ, सेम टू सेम अगर आप सीसीएम में काम कीजिएगा तो देखने के लिए मिल जाएगा। इसी लाइट से हम लोगों को पता चलता है कि हाइड्रोलिक मोटर हमारा ऑन है या बंद है। एक आपका देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका ऑफ के लिए एक यूज किया है और एक आपका ऑन के लिए यूज किया है।
ये एसबीओ ऑपरेटर यहीं पे रहता है, यहीं से जितना सारा बटन है ये ऑपरेट करता है कि हमको क्या-क्या चलाना है, क्या-क्या नहीं चलाना है। जैसे मैं आज आप लोगों को हाइड्रोलिक के बारे में समझा रहा हूँ और उसके साथ एमसीडी। तो देखिए यहाँ पे आपका लिखा हुआ है एमसीडी, ठीक है, और यहाँ पे आपका लिखा हुआ है एमसीडी ऑपरेट, ठीक है। तो यही लाइट वगैरह आपको देख के समझना है, ठीक है, कि जब आपका एमसीडी में रहेगा तो यहाँ का आपका लाइट जलेगा। और जो आपका हाइड्रोलिक का मोटर है, तो हाइड्रोलिक के लिए आपका दो मोटर है, ठीक है। हाइड्रोलिक के लिए है, जब आपको एक नंबर मोटर चालू करना होगा तो ये ऑन वाला लाइट जलेगा और दो नंबर चालू करिएगा तो ये ऑन वाला लाइट जलेगा, और जब बंद करिएगा तो बंद वाला लाइट जलेगा। जैसे हम ऑन कर रहे हैं तो देखिए ऑन वाला लाइट जल गया, बंद करेंगे तो बंद वाला जल जाएगा। तो इसी तरह से आपका काम करता है, ठीक है।
तो दोस्तों आज का वीडियो में जिस तरह से मैं समझाया हूँ, इसके ऊपर भी अगर आपको कुछ भी डाउट है तो ज़रूर मेरा यूट्यूब चैनल में कमेंट कीजिएगा। व्हाट्सएप में जितना ज़्यादा कमेंट करते हैं उससे ज़्यादा आप यूट्यूब चैनल में कमेंट कीजिए, तब क्या होगा, जितना सारा फ्रेंड है सबको पता चलेगा किसका किसका वीडियो आ रहा है, किसका किसका नहीं आ रहा है। और व्हाट्सएप में जितना क्वेश्चन पूछते हैं यूट्यूब चैनल में ही पूछा कीजिए, तब सारा दोस्त को मालूम चल जाएगा कि कितना सारा मैसेज होता है। यूट्यूब चैनल में तो आप लोग कमेंट करते नहीं हैं, लेकिन व्हाट्सएप में डेली के डेली कमेंट जरूर आ जाता है, मतलब मैसेज आ जाता है। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।